पुलिस को सुमवार को चेन स्नैचिंग के मामले में एक बड़ी काम्याबी हाथ लगी है जब भेलूपूर पुलिस ने मुखबीर की सूजना पर पदमिश्री चौराहे से असी जाने वाले मार्क पर दबिश दे कर चार अभ्युक्तों को गिरफतार कर लिया पकड़े गया अभ्युक्त मनिश सेंग, राकेश कुमार वर्मा और विठल भगत शातिरी चेन स्नेचर है इन अभ्युक्तों में एक अभ्युक्त ना बालिक भी है पुलिस की पूश्ताच में अभ्युक्तों ने बताया कि हम लोगोंने कीना राम आश्रम से एक टोटो सवार मैला के साथ चेन स्नेचर की घटना को अंजाम दिया था इस चेन को हमने अपने दोस्त राकेश वर्मा को दिया था जिसने चेन गला कर चौक टंच सोना वेवसाई विठल भगत को बेचा था जिससे हमें 13,000 रुपे मिले थे ये काम हम लोग अपना शौक पूरा करने और शराब की लट के लिए करते थे फिलाल पुलिस ने पकड़े गए अभिक्तों को समबंदित धाराओं में जेल भेज दिया है जुक रखने जिसमें छिनाती करने वाले दो अभिक्तों के साथ wrap our दो ऐसे लोग जो सोना उसमें कुछ part छीन के लिए गए थो इसके डिस्पोजल में संलिब्त थे ऐसे चार अभिक्तों को गिरफ्तार किया गया है और चारों अभ्युक्तों को गिरफतार करके आगे की व्येशना की जा रही है। अभी कोई आपराधी की तिहास अभी तक प्राप सूचना के अमसार नहीं है। ये नए उम्र के लड़के हैं जो बिग्डायल हैं और भूंगते टहलते रहते थे। अचानक उस दिन नशे करने के बाद जो है इनके मन में ये आया है कि हम ये काम करने जिसके प्रयास में ये हुआ। लगभग सोने की जो चैन का कुछ हिस्सा इनके हाथ में चला गया था जो वादी द्वारा बाद में बताया गया। उसकी सत्प्रस्ट बरामदगी उतने वजन की की गई है और अल्युक्तम्रूद कठोर कारवाई विधिक कारवाई की जा रही है।